नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में एक और पोर्टफोलियो को हम चेकआउट करने वाले हैं। तो जिनका ये पोर्टफोलियो है तो इनका नाम है अभिषेक एंड इन्होंने फर्स्ट जून 2022 से इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किया है। तो इन्होंने बताया कि शेयर मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम के लिए ये रहने वाले जब तक इनसे रहा जाएगा एंड ज़्यादा स्टॉक्स भी इनको नहीं ऐड करना है अपने पोर्टफोलियो में। हर 40 दिन के अंदर 20, 25 या 30 हज़ार का इन्वेस्टमेंट ये करने वाले अपने पोर्टफोलियो में। तो अगर कोई गलत स्टॉक इन्होंने यहाँ पे इन, लिया है अपने पोर्टफोलियो में तो उसको निकाल के किन और स्टॉक को ऐड किया जा सकता है, तो वो इनका क्वेश्चन है। एंड लास्ट में इन्होंने बताया दैट और मैं बीच बीच में स्विंग ट्रेड भी करूँगा। अभी सिंपली क्या कर सकते हो आप, अगर आपको स्विंग ट्रेडिंग या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करना है, आप एक सेपरेट अकाउंट के थ्रू वो चीज़ कर सकते हो। ऐसा मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मान लो कि इसी पोर्टफोलियो में अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हो एंड अगर आप स्विंग ट्रेडिंग भी इसी पोर्टफोलियो के थ्रू करते हो, तो जब कोई कंपनी ऐसा होगा जहाँ पे आपने लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट किया होगा एंड वहाँ पे अगर आपको प्रॉफिट हो रहा होगा तो दिमाग आपका बोलेगा कि इधर से भी प्रॉफिट बुक कर लो। सब कुछ अगर एक ही अकाउंट के थ्रू आप करने जाओगे, जहाँ पे प्रॉफिट आपको मिलेगा देखने को, वहाँ से ही प्रॉफिट बुक करने का इच्छा होगा आपको। तो इस वजह से चाहो तो सेपरेट आप अकाउंट रख सकते हो कि इधर पे मैं स्विंग ट्रेडिंग करूँगा, इधर पे मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट ही सिर्फ और सिर्फ करने वाला हूँ, इधर पे मैं शॉर्ट टर्म प्रॉफिट बुकिंग नहीं करूँगा। ओके, सिंपल सा यहाँ पे ये मेरा मानना है, बाकी डिसीजन तो आपका है। तो चलिए दोस्तों अभी देख लेते हैं इनका पोर्टफोलियो कैसा है एंड कैसे इस पोर्टफोलियो को और बेटर बनाया जा सकता है। तो टोटल इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है 8.9 Lakh रुपीस का। करेंटली पोर्टफोलियो का साइज 9.47 Lakh रुपीस का बन चुका है, यानी कि अभी इनको प्रॉफिट हो रहा है 56,000 का एंड 6% का प्रॉफिट इनको हो रहा है। तो चलिए कंपनीज देख लेते। तो सबसे पहला जो कंपनी इनके पास है तो ये है एशियन पेंट, जहाँ पे काफ़ी इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है 1,19,000 का। तो अभी तो ऑलमोस्ट 10% का प्रॉफिट हो रहा है, बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग कंपनी है एंड कंसिस्टेंट कंपनी है एंड बहुत अच्छा प्रॉफिट भी हो रहा है। तो एशियन पेंट को लॉन्ग टर्म के लिए आप जरूर होल्ड कर सकते हो। देन इनके पास है एस्ट्रल एंड इधर पे 64,000 का इन्वेस्टमेंट है। अभी थोड़ा लॉस हो रहा है 1.7% का, बट बहुत ही अच्छे लेवल पे अपने इन्वेस्टमेंट किए, तो एस्ट्रल को आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। 2500 का जो स्टॉक है उसको आपने 1783 के लेवल पे खरीदा है, तो काफ़ी डिस्काउंटेड लेवल पे आपने खरीदा है। बहुत अच्छा कंपनी है, एग्रेसिव कंपनी है। शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा रॉ मटेरियल का प्रेशर रह सकता है, बट लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी बहुत अच्छा है, तो होल्ड कर सकते हो। देन इनके पास है बजाज फाइनेंस एंड इधर पे एक लाख छः हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, छः परसेंट का प्रॉफिट भी इनको हो रहा है। तो Bajaj finance is a very strong company and बहुत जल्द बजाज फाइनेंस का जो रिजल्ट है वो भी डिक्लेयर होने वाला है, तो देखेंगे कैसा रिजल्ट आता है। बट कंपनी बहुत अच्छा है, बिजनेस बहुत अच्छा है, क्वालिटी कंपनी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए बजाज फाइनेंस को आप होल्ड कर सकते हो। देन इनके पास है DMart, one lakh twenty nine thousand का इन्वेस्टमेंट है, नाइन परसेंट का प्रॉफिट भी इनको हो रहा है, बारह हज़ार का प्रॉफिट है। बहुत ही अच्छा कंपनी है, कंसिस्टेंट कंपनी है, तो डीमार्ट को भी आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो क्योंकि it is a growing company.
देन इनके पास है H D F C bank sixty nine thousand का इन्वेस्टमेंट है, 0.3% का हो रहा है इनको प्रॉफिट। बहुत अच्छा बैंक है, रिस्क बहुत कम है H D F C bank में, डाउन साइड पोटेंशियल कम है एंड अपसाइड पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। तो H D F C bank को भी आप होल्ड कर सकते हो। बट एक चीज़ के ऊपर आपको थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए एंड वो क्या है, वो है इसका competition with I C I C I bank, right. क्योंकि लास्ट दो तीन क्वार्टर से हमको ये देखने को मिल रहा है कि आई सी आई सी आई बैंक का जो ग्रोथ है वो H D F C bank को बीट कर रहा है। सेकेंड चीज़ क्या है कि H D F C bank and H D F C limited का मार्जर होगा एंड जब मार्जर हो जाएगा दोनों कंपनी का तो टोटल साइज जो है कंपनी का बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, राइट, बहुत बड़ा कंपनी बन जाएगा। तो उस बड़े से कंपनी को अगर ग्रोथ शो करना है तो आप कह सकते हो कि बहुत बड़ा काम उनको करना पड़ेगा, बेसिकली बड़े बेस के ऊपर ग्रोथ उनको शो करना पड़ेगा, राइट। तो वो कैसा होगा फ्यूचर में उसको आपको ट्रैक करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि बाई एंड फॉरगेट वाला केस है, बाई एंड ट्रैकिंग वाला केस है, राइट। तो बाई करो, आप ट्रैक भी करो कि H D F C bank ज़्यादा बेटर कर रहा है, आई सी आई सी आई बैंक कौन सा कंपनी ज़्यादा बेटर कर रहा है, तो उनको आप स्टडी कर सकते हो। बाकी no doubt H D F C bank बहुत अच्छा है, मार्केट लीडर कंपनी, तो इसको भी आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। बट ज़्यादा से ज़्यादा बेटर से बेटर रिटर्न कमाने के लिए थोड़ा सा आप ट्रैकिंग कर सकते हो। देन इनके पास है आई यहाँ पे इन्फोसिस एंड 76,000 का इन्वेस्टमेंट है, 1.1% का करेंटली इनको हो रहा है loss, but it is a good and growing company, बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है। तो अभी तो शॉर्ट टर्म हेडविंड है एट्रिशन रेट की वजह से, बट लॉन्ग टर्म के लिए आप इन्फोसिस को होल्ड कर सकते हो। देन इनके पास है माइंडट्री एंड माइंडट्री में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है काफ़ी 1,28,000 का, 4% का प्रॉफिट भी इनको हो रहा है। अभी no doubt Mindtree is a very good company and very fast growing company, right. तो माइंडट्री को होल्ड अप कर सकते हो, बट एलोकेशन अपने काफ़ी दिए, 1,28,000 का इन्वेस्टमेंट अपने किए माइंडट्री में। एंड माइंडट्री में एक uh, मैंने जो की रिस्क है वो भी हाईलाइट किया था दैट माइंडट्री को एक कस्टमर से 25% का रेवेन्यू आता है, बहुत ज़्यादा रेवेन्यू जस्ट एक कस्टमर से ही माइंडट्री को आता है। हालांकि आप कह सकते हो कि वो रिस्क आगे जाके कहीं ना कहीं पे थोड़ा कम ज़रूर हो जाएगा क्योंकि माइंडट्री एंड एल का भी मार्जर होने वाला है। But again Mindtree high growth company तो ज़रूर है, बट चाहो तो उससे ज़्यादा एलोकेशन आप पहले इन्फोसिस में रख सकते हो अगर आपको अपने पोर्टफोलियो में रिस्क को थोड़ा कम करना है, राइट। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो कंपनी इनके पास है तो ये है पिडिलाइट इंडस्ट्रीज। तो पिडिलाइट इंडस्ट्रीज में 34,000 का इन्वेस्टमेंट है, 2% का हो रहा है इनको प्रॉफिट। बहुत ही अच्छा कंपनी है, स्ट्रॉन्ग है, कंसिस्टेंट है, मोनोपोली है, तो पिडिलाइट को आप होल्ड कर सकते हो फॉर लॉन्ग टर्म, चाहो तो इधर पे एलोकेशन भी बढ़ा सकते हो। देन इनके पास है टाटा मोटर्स, 10,000 का इन्वेस्टमेंट है, 9% का प्रॉफिट इनको हो रहा है। अच्छा कंपनी है, रखा जा सकता है, बट एलोकेशन को कम रखना चाहिए। देन है Tata power and thirty seven thousand और 38,000 का इन्वेस्टमेंट है, 2% का प्रॉफिट इधर पे भी है। अच्छा कंपनी, नेक्स्ट 5 साल का टारगेट काफ़ी बड़ा है, तो इसको भी आप होल्ड कर सकते हो।
एंड जो लास्ट कंपनी इनके पास है तो ये है Titan company and one lakh thirteen thousand का इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है, सत्रह परसेंट का बहुत अच्छा प्रॉफिट भी इनको हो रहा है। तो टाइटन को ज़रूर आप होल्ड करने की कोशिश कीजिए क्योंकि कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस पास्ट में देखने को मिला है एंड आगे भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि आप कह सकते हो कि ग्रोथ अपॉर्चुनिटी इधर पे अभी भी बहुत है, क्योंकि इंडिया में पूरा जो ज्वेलरी मार्केट है, ओके हंड्रेड परसेंट का जो ज्वेलरी मार्केट है ऑर्गेनाइज्ड एंड अनऑर्गेनाइज्ड सबको मिला के, तो उसका छः परसेंट का जो मार्केट शेयर है वो टाइटन के पास है। बाकी आप कह सकते हो दूसरे कंपनीज के पास 94 परसेंट का मार्केट शेयर है, ऑर्गेनाइज्ड एंड अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के पास 94 परसेंट का मार्केट शेयर है। तो ग्रोथ अपॉर्चुनिटी यहाँ पे काफ़ी है, मार्केट शेयर गेन कंपनी कर सकता है क्योंकि टाइटन के पास टाटा का ट्रस्ट है, राइट। तो ये आप कह सकते हो कंपनी तो बहुत अच्छा है, तो इसको भी आप होल्ड कर सकते हो फॉर लॉन्ग टर्म। अभी आपका पोर्टफोलियो बहुत अच्छा है क्योंकि ज़्यादातर जो कंपनीज है वो सारे अच्छे वाले ही आपके पोर्टफोलियो में एंड कंसिस्टेंट टाइप कंपनीज को आपने ऐड किया है, राइट। बट इधर पे आपके पास टाटा मोटर्स एंड आपके अलावा बहुत सारे लोगों के पोर्टफोलियो में मैंने टाटा मोटर्स को देखा है एंड हर बार मैं सेम ही चीज़ रिपीट करता हूँ कि ऑटो सेक्टर में आप अपने एलोकेशन को कंट्रोल में रखना। बट एक क्वेश्चन जो कि मुझे आपसे पूछना है कि आपने टाटा मोटर्स में इन्वेस्टमेंट किया है तो उसके पीछे का थीसिस पॉइंट क्या है, राइट, कि आपको क्यों लगता है कि टाटा मोटर्स अच्छा रिटर्न देगा, तो वह उस क्वेश्चन का क्या आंसर आपके पास है या नहीं। अगर आपने यहाँ पे सिर्फ टाटा मोटर्स का जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है जो कि डोमिनेट कर रहा है अभी भी मार्केट को, इंडियन मार्केट को इलेक्ट्रिक व्हीकल स्पेस में, उस वजह से इन्वेस्टमेंट किया है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि वहाँ से बहुत छोटा रेवेन्यू पूरे कंपनी को आता है अभी। ज़्यादातर रेवेन्यू जो है वो 64 और 67 परसेंट का रेवेन्यू जे एल आर से कंपनी को आता है। तो जे एल आर का परफॉर्मेंस जब तक ठीक नहीं होगा तो ओवरऑल कंपनी का भी परफॉर्मेंस हो सकता है उतना अच्छा ना आए। तो टाटा मोटर्स में जो लोग इन्वेस्टेड हो एंड जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं आप सभी लोगों से एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि टाटा मोटर्स का लास्ट 10 साल का जो एवरेज सेल्स ग्रोथ है वो कितना है, 5 साल का एवरेज सेल्स ग्रोथ कितना है एंड 3 साल का एवरेज सेल्स ग्रोथ कितना है। तो पता चलेगा कि कितने लोगों को एक्चुअली में पता है कंपनी के बारे में। 10 साल का अगर बताऊँ तो आई थिंक छः परसेंट एवरेज, पाँच साल का एक परसेंट एवरेज है एंड तीन साल का माइनस तीन परसेंट का सेल्स ग्रोथ है। ओके, तो आप कह सकते हो सेल्स ग्रोथ काफ़ी कम है लास्ट दस साल के। लास्ट दस साल में अगर देखेंगे तो टाटा मोटर्स का जो सेल्स है वो डबल भी नहीं हुआ। ओके, 2012 में जितना था एंड 2022 में जितना है, तो कंपनी का जो सेल्स है, रेवेन्यू है, वो डबल भी नहीं हुआ है, बिजनेस डबल नहीं हुआ है। देन सेकेंड चीज़ अगर मैं आपको बताऊँ तो दो हज़ार बारह में अगर देखेंगे तो कंपनी का प्रॉफिट था तेरह हज़ार करोड़ का। आज के दिन प्रॉफिट अगर देखेंगे तो वो आपको इलेवन थाउजेंड करोड़ देखने को मिलेगा, बट वो प्रॉफिट नहीं, वो लॉस है। तो आप कह सकते हो कि प्रॉफिट में भी कोई ग्रोथ हमको लास्ट दस साल में देखने को नहीं मिला है। तो क्योंकि आप कह सकते हो कि सेक्टर काफ़ी वोलाटाइल है, तो वो चीज़ एक रह जाता है कि इनके बिजनेस में भी वोलाटिलिटी हो सकता है। इसी सिंपल रीज़न की वजह से मैं बताता हूँ कि टाटा मोटर्स में अगर आपने इन्वेस्टमेंट की है तो कंट्रोल में रखना एलोकेशन, राइट। अगर कभी इनका पैसेंजर व्हीकल का बिजनेस अलग होकर बाजार में लिस्ट होता है तो आप वहाँ पे निवेश कर सकते हो, क्योंकि इनका पैसेंजर व्हीकल का बिजनेस बहुत अच्छा कर रहा है, राइट। तो अगर पॉइंट पे लॉजिक लगा है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो एंड अगर आपका कोई आर्ग्यूमेंट है इसके रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो।
तो दोस्तों ये था इनका पूरा पोर्टफोलियो। तो अभी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि इनका ये पोर्टफोलियो कैसा लगा एंड इस पोर्टफोलियो को और भी बेटर कैसे बनाया जा सकता है। तो मैं होता, अगर मुझे कम से कम स्टॉक रखना होता, राइट, कम से कम एंड अच्छे वाले, तो मैं होता तो टाटा मोटर्स की जगह मैं किसी और कंपनी को ऐड करने की कोशिश करता। हो सकता है मेरे से बहुत से लोग एग्री करेंगे, हो सकता है डिसएग्री कर लेंगे, बट मेरे हिसाब से टाटा मोटर्स से बेटर रिटर्न कुछ कंपनीज है जो कि प्रोवाइड कर सकते। लाइक दीपक नाइट्रेट की अगर बात करें तो उसका वैल्यूएशन काफ़ी कम है एंड कैपेक्स भी हो रहा है, तो मे बी वो कंपनी अच्छा रिटर्न दे सकता है। अगेन जो कंपनी मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि ब्लाइंडली जाके इन्वेस्टमेंट कर देना है। अब सिंपली अब यहाँ पे जो आप कह सकते हो बैक टेस्टिंग है वो कर सकते हो कि एक्चुअली में पास्ट में कौन से कंपनी में बेटर ग्रोथ देखने को मिला है एंड फ्यूचर में कौन से कंपनी में बेटर ग्रोथ देखने को मिल सकता है। फ्यूचर ग्रोथ का विजिबिलिटी कैसे आपको मिलेगा, जब आप कंपनी के कैपेक्स प्लान को पढ़ेंगे कि क्या कुछ कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा, वहाँ से क्या कुछ रेवेन्यू आएगा, या कंपनी का जब रिजल्ट आएगा, बहुत जल्द आएगा एक दो दिन बाद, तो कंपनी का जो मैनेजमेंट का कॉन कॉल आएगा तो वो क्या बता रहे हैं कि कैसा ग्रोथ आने वाला है फ्यूचर में, कहाँ कहाँ पे वो खर्चा करेंगे, तो उससे आपको एक विजिबिलिटी मिलेगा ग्रोथ का कि फ्यूचर में कंपनी कैसा परफॉर्म कर सकता है, राइट। या आप पॉलीकैब और के आई इंडस्ट्रीज़ को पढ़ सकते हो, राइट। आप यहाँ पे एस आर एफ को पढ़ सकते हो केमिकल इंडस्ट्री से, आप वी बी एल को पढ़ सकते हो, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कंपनी है वी बी एल। आप फार्मा से डिवीज़ लैब को पढ़ सकते हो, तो वो भी एक बहुत इंटरेस्टिंग कंपनी है। तो ऐसे कंपनीज को आप पढ़ सकते हो, राइट। एंड uh, उसके बाद अगर आपको अच्छा लगे, आपका कन्विक्शन बिल्ड हो, तो आप धीरे धीरे पोजीशन को बिल्ड कर सकते हो। मेरे हिसाब से आप 15 स्टॉक्स के अराउंड रखने के बारे में सोच सकते हो अपने पोर्टफोलियो में। अगर आपको कम से कम स्टॉक रखना है तो 15 स्टॉक्स अब मेरे हिसाब से मोर देन इनफ एंड बहुत अच्छा परफॉर्म यहाँ पे आपका पोर्टफोलियो करेगा अगर वो 15 अच्छे से अच्छे कंपनी आप चुन पाओ। चलिए अभी देख लेते हैं कि लॉन्ग टर्म में ये अपने पोर्टफोलियो के थ्रू कितना वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं। तो टोटल जो इन्वेस्टमेंट हमने लिया है तो वो है nine lakh forty seven thousand का, जो कि इनका पोर्टफोलियो का साइज़ है करेंटली। अगर इनको इस पोर्टफोलियो के ऊपर एवरेज 18% का रिटर्न मिले, ओके, एंड 10 साल तक अगर ये होल्ड करते हैं अपने पोर्टफोलियो को, तो आफ्टर 10 ईयर्स जो करेंट पोर्टफोलियो का साइज़ है तो वो बन जाएगा 49 लाख रुपीज़ का, ओके। एंड उसके बाद अगर एस I P ये करते, कितना एस I P करेंगे, इन्होंने बताया कि 20, 25, 30 हज़ार का एस I P ये कर सकते हैं 40 दिन में, तो हम एक एवरेज नंबर ही पकड़ लेते, लोअर नंबर, तो 15,000 का एस I P अगर हर महीने ये करते हैं एंड 18% का एवरेज रिटर्न अगर वहाँ पे मिलता है एंड 10 साल तक उस एस I P को अगर कंटिन्यू करते तो इधर पे 50.43 Lakh का जो वेल्थ है ये क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि दोनों को मिलाकर विद इन टेन ईयर्स अगर 18% का रिटर्न इनको मिले एवरेज तो 1 करोड़ का जो वेल्थ है ये अचीव कर सकते। एंड उसके बाद कहा जा सकता है कि हर 4 साल में इनका जो वेल्थ है वो डबल हो जाएगा अगर फ्यूचर में भी फर्दर ये अपने पोर्टफोलियो को होल्ड करते एंड यहाँ पे इनको 18% का एवरेज रिटर्न मिलता है, ओके। 10 साल बाद अगर ये अपने एसआईपी को रोक भी देंगे तो 4 साल बाद यहाँ पे 2 करोड़ बन जाएगा, देन उसके 4 साल बाद वो 2 करोड़ 4 करोड़ बन जाएगा, उसके 4 साल बाद वो 4 करोड़ 8 करोड़ बन जाएगा। तो ऐसे कंपाउंडिंग होता जाएगा। तो कंपाउंडिंग का जो मैजिक है वो 10 साल के बाद से ही देखने को मिलना स्टार्ट होता है। अभी इनके ऊपर डिपेंड करता है कि कितने टाइम के लिए होल्ड करेंगे अपने पोर्टफोलियो को।
तो दोस्तों ये था आज का हमारा Portfolio Review का वीडियो। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। तो ऐसे ही अपडेटेड वीडियोस आपको डेली बेसिस में मिलते रहेंगे। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा जो प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.